नमस्कार मैं हूँ बजय और आप देख रहे हैं बोल्ट सकाय साइद जाफरी एक नाम जो बेहतरीन एक्टिंग के लिए जाना जाता है साइद जाफरी एक नाम जिसने कई बेहतरीन फिल्में दी एक नाम जो अलग-अलग तरह के किरदार के लिए जाना जाता है आये जानते हैं साइद जाफरी से जुड़ी कुछ अंसुनी कहानिया उनकी इस बायोग्राफी में 8 जैन्वरी 1929 को जन्में साइद जाफरी भारतिय ब्रिटिश आक्टर थे उन्होंने रेडियो, स्टेज, टेलिविजन और फिल्मों में आक्टिंग किया था और अपनी खास पहचान बनाई थी साइद जाफरी कई भाशाएं बोल सकते थे उन्होंने कई ब्रिटिश आमेरिकी और भारतिय फिल्मों में आक्टिंग की थी उन्हें 80 और 90 के दशक में ब्रिटेन में एशिया मूल के सबसे बहतर अभिनेता के रूप में माना गया साल 1995 में साइद जाफरी को उनके ड्रामा के क्षेतर में बहतरीन प्रदर्शन के लिए ओन्री कमांडर ओफ द ब्रिटिश अमपायर के समान से नवाजा गया ओन्री कमांडर ओफ ब्रिटिश अमपायर समान पाने वाले साइद जाफरी पहले एशिया अभिनेता थे साइद जाफरी ब्रिटिश राज में पंजाब के एक मुसलिम परिवार में जन में थे उनके पिता डॉक्टर हामिद हुसैन जाफरी थे साइद जाफरी की दूसरी पोस्ट ग्राजुएशन डिग्री अमेरिका के कैथोलिक यूनिवोसिटी से हुई इसके लिए उन्हें पूरी स्कॉलर्शिप भी मिली थी साइद जाफरी ने अपने करियर के शुरुवात एक थेटर कंपनी यूनिटी थेटर की स्थापना के साथ की थी ये कंपनी डेली में स्थापित की गई थी साइद जाफरी की पहली शादी अभिनेत्री और टीवी शेफ अंकर मधुर जाफरी से हुई थी उनके साथ साइद जाफरी का 1965 में तलाख हो गया साइद जाफरी के पहली शादी से तीन बेटिया है उनकी एक बेटी सकीना जाफरी साइद जाफरी ने कई विदेशी आक्टर के साथ काम किया है सहीद जाफरी ने ओल इंडिया रेडियो के रेडियो डिरेक्टर के रूप में भी काम किया है सहीद जाफरी अमेरिका में भारतिय सरकार के पर्यटन वेभा की पबलिसिटी और अप्रिटाइजिंग डिरेक्टर के तौर पर 1958 से 1960 तक न्यूकत रहे फर्राटेदार अंग्रेजी बोलने वाले सहीद की हिंदी और उर्दू पर भी घजब की पकड़ थी वो सौसे भी ज़्यादा हिंदी फिल्मों में काम कर चुके हैं और अपनी फिल्मों में अलग तरह के किरदार के लिए जाने जाते हैं सहीद जौफरी जबरदस्त में मिक्री किया करते थे अपने स्कूल के दिनों में वो अपने टीचर्स की आक्टिंग किया करते थे सहीद कई बहतरीन फिल्मों के लिए जाने जाते हैं जिसमें गांधी, शत्रेंज की खिलाडी, हिना, राम तेरी गंगा मैली हो गई, चश्म बद्दूर इन सभी फिल्मों में इनकी काफी तारीफ हुई आपको बता दे कि उन्होंने अलीगर्ड मुस्लिम विश्विद्याले में मिंटो सरकर स्कूल में प्रवेश किया जहां उन्होंने मिमेकरी के लिए अपनी प्रदिभा का विकास किया 1949 में उन्होंने आखरी महान मुगल समराट औरंग जेव के बारे में एक स्कूल में नाटक के द्वारा शिक हो की भूमिका निभाई सहीर जाफरी ने अपने करियर के शुरुवात एक ठीटर कंपनी यूनिटी ठीटर के स्थापना के साथ की सहीर जाफरी अपनी एक से बढ़कर एक आक्टिंग के लिए जाने जाते थे सहीर जाफरी बेहत सक्सेस्फुल आक्टर में शुमार हो चुके थे सहीर जाफरी अपने लंडन स्थित घर में ब्रेन हैमरे से गिरे और कभी होश में नहीं आए 15 नमेंबर 1915 को लंडन में उनका निधन हो गया और इस तरह बॉलिवुड ने एक महान एक्टर को खो दिया सहीर जाफरी आज भले हमारे बीच नहीं है लेकिन उनके द्वारा निभाये के कई यादगार किरदार आज भी जहन में ताजा है आज भी जब भी उनकी फिल्में हम देखते हैं तो अपने करीब हम सहीर जाफरी को जरूर पाते हैं तो ऐसी थी सहीर जाफरी की कहानी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही